Welcome to eco exam. Eco exam में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो के इस टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे हिस्ट्री से 50 सवालों को जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में लगातार पूछे गए। तो आप इस वीडियो की उसको ध्यान से दीजिएगा और इस तरह से आपका एक छोटा सेल्फ टेस्ट हो जाएगा जो कि बहुत जरूरी होता है सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए। एक और जरूरी बात, मैं रोज आपके लिए सब्जेक्ट वाइज को क्विज लेकर के आता हूँ और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए पाँच सेकेंड का समय देता हूँ जो कि आपकी स्पीड को बनाए रखता है। और ऐसे ही रोजाना वीडियो पाने के लिए आप हमारे ECO EXAM यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। मैं आप लोग को यकीन नहीं विश्वास दिलाता हूँ, यदि रोजाना आप इन पचास सवालों में से तीस से चालीस का सही सही जवाब देते हैं तो सफलता एक दिन आपकी चरण चूमेगी। तो चलिए क्विज को स्टार्ट करते हैं। एलोरा गुफाओं का निर्माण किसने कराया था? एलोरा गुफाओं का निर्माण राष्ट्रकूटों ने कराया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रकूटों ने सही हो जाएगा। प्राचीन भारत में निम्न में से किस एक ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए? प्राचीन भारत में निम्न में से कुषाणों ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए कुषाण से हो जाएगा। वह प्रथम शासक विद्वान कौन था जिसने गणित को एक पृथक विषय के रूप में स्थापित किया? वह प्रथम भारतीय विद्वान आर्यभट्ट था जिसने गणित को एक पृथक विषय के रूप में स्थापित किया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आर्यभट्ट सही हो जाएगा। अजय पाल संस्थापक थे। अजय पाल अजमेर के संस्थापक थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई अजमेर सही हो जाएगा। आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? आगरा नगर की स्थापना सिकंदर लोदी के द्वारा की गई थी। तो यहाँ पे option number B Sikandar Lodi सही हो जाएगा। किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? पेनचाओ चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी पेनचाओ सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन अपने को ईश्वर का अभिशाप कहता था? निम्नलिखित में से चंगेज खां अपने आप को जो है ईश्वर का अभिषेक का अभिशाप कहता था। तो यहाँ पे option number C Genghis Khan सही हो जाएगा। विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम है। विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम धर्मपाल है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी धर्मपाल सही हो जाएगा। पल्लव की राजधानी भाषा थी।
पल्लवों की राजधानी भाषा जो थी वो संस्कृत थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी संस्कृत सही हो जाएगा। भारत में मुस्लिम राज का संस्थापक माना जाता है किसको? भारत में मुस्लिम राज का संस्थापक मोहम्मद गोरी को माना जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी मोहम्मद गोरी से हो जाएगा। बहमनी राजाओं की राजधानी थी। बहमनी राजाओं की राजधानी जो थी गुलबर्गा थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी गुलबर्गा से हो जाएगा। किसने अपने आप को खलीफा घोषित किया था? मुबारक शाह खिलजी ने अपने आप को खलीफा घोषित किया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी मुबारक शाह खिलजी से हो जाएगा। गुप्त काल के सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन थे? गुप्त काल के सर्वाधिक लोकप्रिय देवता विष्णु थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी विष्णु सही हो जाएगा। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी मनाया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ उनतालीस से हो जाएगा। चोल युग किसके लिए प्रसिद्ध था? चोल युग ग्रामीण सभाओं के लिए प्रसिद्ध था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए ग्रामीण सभाएं से हो जाएगा। कृष्णदेव राय ने निम्नलिखित में से किसके साथ मैत्रीपूर्ण संबंध रखे थे? कृष्णदेव राय ने निम्नलिखित में से पुर्तगालियों के साथ जो है मैत्रीपूर्ण संबंध रखे थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी पुर्तगाली सही हो जाएगा। लिंगराज मंदिर की नींव किसने डाली थी? लिंगराज मंदिर की नींव अयाती केसरी ने डाली थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी अयाती केसरी सही हो जाएगा। प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल हम्पी किस जिले में स्थित है? प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल हम्पी जो है बेल्लारी जिले में स्थित है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बेल्लारी से हो जाएगा। चरक और नागार्जुन किसके दरबार की शोभा थे? चरक और नागार्जुन जो है कनिष्क के दरबार की शोभा थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी कनिष्क सही हो जाएगा। रबर शब्द किस खेल से संबंधित है?
रबर शब्द क्रिकेट खेल से संबंधित है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए क्रिकेट सही हो जाएगा। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना चौदहवीं सदी में हुई थी, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी चौदहवीं सदी सही हो जाएगा। गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हुंडों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था? गुप्त वंश का राजा स्कंदगुप्त ने हुंडों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी स्कंदगुप्त सही हो जाएगा। मुहम्मद गोरी किस वंश का था? मुहम्मद गोरी संसबनी वंश का था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए संसबनी सही हो जाएगा। विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? विजयनगर साम्राज्य के वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता जो थी भू राजस्व थी, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी भू राजस्व सही हो जाएगा। लोधी वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली सुल्तान कौन था? लोधी वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली सुल्तान सिकंदर लोधी था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सिकंदर लोधी सही हो जाएगा। भारतीयों के महान रेशम मार्ग किसने आरंभ कराया? भारतीयों के महान रेशम मार्ग को जो है कनिष्क ने आरंभ कराया था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी कनिष्क सही हो जाएगा। उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? उस शासक का नाम राणा कुंभा है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राणा कुंभा सही हो जाएगा। कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? कृष्णदेव राय जो है बाबर के समकालीन थे, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बाबर सही हो जाएगा। पाल वंश का संस्थापक कौन था? पाल वंश का संस्थापक गोपाल था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी गोपाल सही हो जाएगा। सेन वंश का संस्थापक कौन था? सेन वंश का संस्थापक सामंत सेन था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सामंत सेन सही हो जाएगा। तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ?
तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में सैयद वंश का राज स्थापित हुआ। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सैयद वंश सही हो जाएगा। निम्नलिखित राजवंशों में किसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है? निम्नलिखित राजवंशों में से कदम का उल्लेख जो है संगीत संगम साहित्य में नहीं हुआ। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी कदम सही हो जाएगा। किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा लिखी है? फिरोज शाह तुगलक ने अपनी आत्मकथा लिखी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी फिरोज तुगलक सही हो जाएगा। रुद्रम्बा किस राजवंश की प्रसिद्ध महिला शासिका थी? रुद्रम्बा कातकी व राजवंश की प्रसिद्ध महिला शासिका थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी काकतकी सही हो जाएगा। यादव सम्राटों की राजधानी कहाँ थी? यादव सम्राटों की राजधानी देवगिरी थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी देवगिरी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने बड़े पैमाने पर स्वर्ण मुद्राएं चलाई थी? निम्नलिखित में से कुषाण शासकों ने बड़े पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा चलाई थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी कुषाण शासक सही हो जाएगा। शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? शुंग वंश के बाद कर्ण वंश ने भारत पर राज किया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए कर्ण सही हो जाएगा। दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर स्थित है? दिलवाड़ा मंदिर आबू पर्वत पर स्थित है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आबू पर्वत सही हो जाएगा। चोल साम्राज्य का संस्थापक कौन है? चोल साम्राज्य का संस्थापक विजयालय है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी विजयालय सही हो जाएगा। किसने भूमि मापने का पैमाना गज सिकंदरी का प्रचलन किया? सिकंदर लोदी ने भूमि मापने का पैमाना गज सिकंदरी प्रचलन किया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सिकंदर लोदी सही हो जाएगा। पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता क्या है? पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता थॉमस कप है। तो यहाँ पे option number B Thomas cup सही हो जाएगा। इंकलाब का नारा किसने दिया?
इंकलाब का नारा मोहम्मद इकबाल ने दिया। तो यहाँ पे option number B Mohammad Iqbal से हो जाएगा। रजिया बेगम को सत्ताच्युत करने में किसका हाथ था? रजिया बेगम को सत्ताच्युत करने में तुर्कियों का साथ हाथ था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए तुर्की सही हो जाएगा। तमिल का गौरव ग्रंथ जीवन चिंतामणि किससे संबंधित है? तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि जो है जैन से संबंधित है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जैन सही हो जाएगा। नहर निर्माण करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? नहर निर्माण करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए गयासुद्दीन तुगलक सही हो जाएगा। किसने इक्तादारी प्रथा चलाई? इल्तुतमिश ने इक्तादारी प्रथा चलाई। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी इल्तुतमिश सही हो जाएगा। खजुराहो स्थित मंदिर का निर्माण किसने करवाया? खज खजुराहो स्थित मंदिर का निर्माण जो है चंदेल राजपूतों ने करा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी चंदेल राजपूत सही हो जाएगा। लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? लोधी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोधी था। तो, तो यहाँ पे option number A Ibrahim Lodi सही हो जाएगा। अलाई दरवाजा का निर्माण किस सुल्तान ने करवाया? अलाई दरवाजा का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया। तो यहाँ पे option number B Alauddin Khilji सही हो जाएगा। किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण करवाया था? धर्मपाल ने सोमपुर महाविहार का निर्माण करवाया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी धर्मपाल सही हो जाएगा। तो ये था हमारा आज का video quiz. Please comment box में जरूर बताइएगा आपको ये क्यूज कैसा लगा। पचास में सवालों में से आपने सही जवाब कितने दिया, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, और बराबर में एक बेल आइकन भी दिखेगा उसे भी प्रेस कर लीजिए, जिससे डेली क्यूज आपको मिलती रहे। Eco exam always with you. Thank you for watching me.